तो गुड इवनिंग एवरीवन। चलो यार आ जाओ फटाफट से। देखो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको ये बताया था कि जो पैसा था आपके सी ए सी एस वाले सर से हम तक आ रहा था, मतलब सरप्लस वाले जगह से वो डेफिसिट वाली जगह पे आ रहा था, ठीक है। सरप्लस ऐसी जगह जहाँ पे पैसा सरप्लस है, वहाँ से हम पैसे को निकाल के हम जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे ला रहे थे, वो पैसे को यूज़ कर रहे थे, वो पैसे से कमा रहे थे और लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहे थे, उनके भी घर चल रहे थे, वो लोग और लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहे थे, लाइक उनके घर में मेड्स होगी या जो किराना शॉप से जहाँ पे वो लेते होंगे सामान, उनका भी घर चल रहा है उनके कारण। ये सर नो, तो आप देख रहे हो ये जो पूरा सिस्टम है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो पूरा सिस्टम है इसे हम लोग क्या बोलते हैं guys, tell me, financial system. क्या बोलते हैं इस पूरे सिस्टम को? फाइनेंशियल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। तो गाइस हमने ये पढ़ लिया था, ठीक है। उसके बाद में मेरे बच्चे तो शैतान है ना, ये लोग ऐसे ऐसे कमेंट्स कर रहे हैं कि मैम छुट्टी दे दो, आज मत पढ़ाओ, आज गप्पे मार लो। डियर मैं आपके कोई भी कमेंट्स नहीं देख रही हूँ, ठीक है, नो मस्ती, ओनली पढ़ाई। चलो फिनेंशियल सिस्टम। अच्छा कल हमने एक और चीज़ देखा था कि जो इंडिया का जो फिनेंशियल सिस्टम है उसमें चारों चीज़ें आती है। कौन कौन सी? इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम इंडिया का बनाओ फटाफट से, चलो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम, पूरे इंडिया का जो फाइनेंशियल सिस्टम है इसमें चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक पार्ट है आपका इंडियन फाइनेंशियल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बोल दो आप, ऐसे इंस्टीट्यूशन जो फाइनेंस वगैरह प्रोवाइड करती है, ठीक है, ओके। फिर फिर क्या था, Financial Markets, ठीक है, पूरा मार्केट, एंटायर मार्केट जो अपन मैंने आपको एग्जांपल दिया था। फिर कुछ ये जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है ये कुछ इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह मार्केट में लेकर आती है, पब्लिक वो इंस्ट्रूमेंट्स खरीदती है, लाइक शेयर्स, बॉन्ड या कुछ जो भी चीज़ें हो गई, ये लोग वो शेयर्स, वो लोग वो जो इंस्ट्रूमेंट्स है वो खरीदते हैं, इंस्टीट्यूशंस को पैसे मिलते हैं, ठीक है। And financial services, financial services कौन देता है, कौन देता है गाइस? म्यूचुअल फंड्स हो गए, ब्रोकर्स हो गए, ठीक है। चलो आ जाओ फटाफट से। Financial institutions, financial markets, financial market हो गया पूरा तुम्हारा, फिर तुम्हारा फाइनेंशियल, और इधर भी एक फाइनेंशियल है। ये क्या हो गया, इधर इस Financial Market में इंस्ट्रूमेंट्स बिकेंगे, इस Financial Market में इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह बिकेंगे, ठीक है। ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सर्विसेज वगैरह भी देने वाली हैं, मैम थोड़ा सा अगर अपन इसको रीअरेंज कर लेना तो बहुत ईजी हो जाएगा लर्न करने के लिए। मतलब इसका मतलब है कि ये जो फाइनेंशियल, सबसे पहला पूरा Financial Market, ये Financial Market में फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को सर्विसेज देती है in the form of financial instrument. समझ में आया क्या? नहीं याद होता है ना तो उसको थोड़ा सा रीअरेंज करने का। तो अब मैं इसको मिटा रही हूँ, अब मैंने इसको मिटा लेना है। ये लो, बोलो बोलो जी, डन एवरीवन, गॉट इट? आपको अगर लर्न नहीं होता है तो प्लीज़ थोड़ा सा उसको इजी वे में से करो, मस्त तरह से हो जाएगा। स्टोरी वाइज किया अपन ने पूरा इंडिया का पूरा फाइनेंशियल सिस्टम है। ऑब्वियसली कहीं Financial Market होगा, Financial Market में फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होंगे जो कुछ सर्विसेज दे रहे होंगे, services in the form of what, instrument. Done. जो चीज़ कल टफ लगी वो आज इजी हुई क्या? इजी हुई आज, मस्त तरह से लर्न हुआ। ओके, अब यही जो Financial Market है ना आपका, this financial market is further divided into two types. एक है तुम्हारा Capital Market और दूसरा है Money Market. लिखो फटाफट से, एक है तुम्हारा Capital Market, दूसरा है Money Market. ठीक है, Money Market क्या होता है? ऐसे शॉर्ट टर्म मार्केट्स होता है, शॉर्ट टर्म फंड्स होते हैं, लाइक लेस देन ट्वेल्व मंथ्स, और ये मोर देन ट्वेल्व मंथ्स वाले होते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होंगे वो लेस देन ट्वेल्व मंथ्स बिक रहे होंगे मार्केट में। यहाँ पे जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, ये जो मार्केट है Capital Market, यहाँ पे जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होंगे ये लॉन्ग टर्म मार्केट है गाइस। यहाँ पे जो भी इंस्ट्रूमेंट्स है वो लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए बिकता है, मतलब एक साल से ज़्यादा। यहाँ पे एक साल या एक साल से कम, लेस देन और equal to twelve months. Clear this part? बोलो जी, डन। अच्छा, ये इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम को इन दोनों से मिला देना, ठीक है। या ये लो, अपन इसी को नीचे लेते हैं। डन, ठीक है। और क्या क्या पढ़ा था कल अपन ने? ये जो Money Market है ये this further divided into organise sector and unorganised sector. ठीक है, ऑर्गेनाइज सेक्टर, अब Money Market का जो भी कुछ अपन ने कल पढ़ा वो तो सब आपको याद है कि लेंडिंग और बोरोइंग शॉर्ट टर्म फंड्स होता है, ये नियर मनी होता है, for example your trade bills, government securities, highly liquid, less risky, easily marketable, ये सारी चीज़ अपन ने कल डिटेल में देखी थी। लेस देन ईयर और वन ईयर, ठीक है। नाउ ये फर्दर डिवाइड होता है तुम्हारा ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। तो आ जाओ, और ऑर्गेनाइज सेक्टर क्या क्या थे? ये थे तुम्हारे ऑर्गेनाइज सेक्टर। क्या था डियर, फटाफट से एक बार रिकॉल करो। एक अपने अब्बा जी, एक अपने अब्बा जी, ठीक है। फिर है तुम्हारे कमर्शियल बैंक, कोऑपरेटिव बैंक, फिर डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, उसके बाद में आप investment इंस्टीट्यूशंस, फिर regulated financial intermediaries and discounted discount and finance house of India. Okay, आ जाओ फटाफट से, ये पूरे चैप्टर की ना एक वन प्लेस में एक नोट्स बना के रखो, बहुत मजा आएगी। This further divided into two types, एक है तुम्हारा ऑर्गेनाइज सेक्टर, ऑर्गेनाइज, और एक है अनऑर्गेनाइज सेक्टर, ठीक है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या क्या बोलोगे? प्रॉपरली ऑर्गेनाइज है, मतलब सबसे पहले अपने जैसे घर के डिसीजन अपने अब्बा जी लेते हैं, वैसे इधर के भी डिसीजन अपने अब्बा जी, अब्बा जी लेंगे, मतलब अपेक्स बैंक लेगी। अपेक्स बैंक बोला तो कौन सा बैंक? आरबीआई, ठीक है। अब्बा जी के लिए मैं अपेक्स लिख देती हूँ। ओके, नाउ फिर तुम्हारे कॉमर्शियल बैंक्स हो जाएंगे, ये ऐसे बैंक्स है जो कॉमर्शियल पर्पस के लिए डिपेंड करती है, जो प्रॉफिट मोटिव के, मोटिव के लिए डिपेंड कर रही है, ठीक है। इनका तो एक ही रूल है भाई, ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ पैसे, पैसे पे फोकस करती है, प्रॉफिट अर्निंग पे फोकस करती है, ठीक है। समझ में आ रहा है? कोऑपरेटिव बैंक्स। फिर आ जाओ तुम्हें, फिर क्या क्या है यहाँ पे, सॉरी कॉमर्शियल बैंक, हाँ कॉमर्शियल बैंक्स हो गया। फिर आप यहाँ पे लिखो आपके कोऑपरेटिव बैंक्स है जो एक दूसरे को कोऑपरेट करती है, ठीक है, जो अपने मेंबर्स को कोऑपरेट करती है, जो वीकर सेक्शंस की तरफ ध्यान देती है, ये हो गया आपके कोऑपरेटिव बैंक्स। फिर क्या हो गए आपके, बोलो, development of financial institution, financial institution का डेवलपमेंट करना गई, पैसा मार्केट में बैंक के अलावा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी देती है, तो इनको भी हमें डेवलपमेंट करना पड़ेगा। और साथ ही साथ investment इंस्टीट्यूशन, investment इंस्टीट्यूशंस को भी डेवलप करना पड़ेगा। क्लियर है यहाँ तक? क्लियर है? Everyone is with me, yes और नो? एकदम लाइन से सीक्वेंसफुली लर्न होता है या नहीं होता है? ठीक है। उसके बाद में क्या है? उसके बाद में फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज है, फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज है, फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज, और लास्ट में discount and finance house of India, D F H I, D F H I, ठीक है, discount and finance house of India. Clear? This are your organise sector. Clear है यहाँ तक? डन। चलो अब आ जाओ, अब अपन अपने अब्बा जी के बारे में पहले अब एक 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 लाइन लाइन से इनके बारे में पढ़ते हैं, फिर आगे का चार्ट अपन कंटिन्यू करेंगे। या फिर बोलो पहले चार्ट बनानी तो आज के लेक्चर में चार्ट ही बना ले, जैसा बोलो चार्ट बनानी है, चार्ट्स, ओके यहाँ तक हो गया, देखो अपन ने करेक्टली लिखा। चलो बढ़ो आगे। अच्छा अब ये आरबीआई के फंक्शंस है यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा सा चार्ट बना रहे हो ना तो एटलीस्ट क्या करोगे पता है, अब ये आपके लिए देती हूँ मैं, आरबीआई के आठ फंक्शन है, आरबीआई के आठ फंक्शंस हैं, तो आप यहाँ पे इसको थोड़ा सा और बॉक्स बना के, मतलब थोड़ा स्पेस करोगे और यहाँ पे कुछ इसके आठ फंक्शंस लिखोगे, ठीक है। उसके बाद में Commercial banks, okay. Commercial banks guys चार टाइप पे होती है कमर्शियल बैंक्स की, there are four types of commercial, four types होते हैं, ठीक है। ये मैं आपको जब वो कंटेंट आएगा तब अच्छी तरह से बताती हूँ, और देख लेते और क्या क्या पढ़ना है। चलो कोऑपरेटिव बैंक, अच्छा कमर्शियल बैंक के भी फंक्शन है guys, accepting deposits, loan, okay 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 okay, four function है इसके, मतलब चार टाइप होते हैं कमर्शियल बैंक के एंड फोर फंक्शंस है इसके, ठीक है। बॉक्स में प्रॉपरली अपन कुछ अरेंज करेंगे, let's see. Cooperative banks, cooperative banks three tier structure है, तीन टाइप होते हैं अपने, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Cooperative banks is very easy. Pyramid बना लेना पूरा यहाँ पे, ताकि एग्जाम में भी तो पिरामिड बना के आओगे, ठीक है। पिरामिड बना लेना यहाँ पे, अननेसेसरी ज़्यादा दिमाग को तानी नहीं है। Now DFI, development financial institutions, यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे कुछ नहीं है। डीएफएचआई में भी कुछ नहीं है। Unorganised sector, indigenous bankers, money lenders, unregulated non bank financial intermediaries. Guys सुनो ना, अभी आप चार्ट बनाओगे, आप सिर्फ नामकरण कर रहे हो, समझ में कुछ नहीं आएगा, बट ठीक है, बनाना है बना लो, आ जाओ। Indigenous bankers, non bank financial intermediaries, और क्या था एक, एक और था मनी लेंडर्स, या इसको अनरेगुलेटेड बोल दो, अनरेगुलेटेड। एक है आपका मनी लेंडर्स और एक है आपका अनरेगुलेटेड फाइनेंशियल इंटरमीडियरी, ठीक है, ओके। अब क्या है, मनी लेंडर्स के अंदर कुछ नहीं है, अनरेगुलेट अनरेगुलेटेड के अंदर में है चिट फंड है, निधि है एंड लोन कंपनीज है। अनरेगुलेटेड इंडिजीनियस बैंकर्स, ठीक है, फिर है मनी लेंडर्स, फिर है आपके unregulated non bank financial intermediaries. इसके अंदर में, इसके अंदर में you have three Nidhi companies, chit fund, Nidhi companies and Nidhi and loan companies, ठीक है, निधि कंपनीज नहीं, chit fund, Nidhi and loan companies.
Chit funds, Nidhi and loan companies. Okay चलो उसके बाद में क्या है, रोल्स ऑफ Money Market, ठीक है आठ रोल्स है इसके, ये भी बना लो, अगर बना रहे हो तो पूरा बनाओ। चलो इसको भी कहीं पे कहीं तो भी इंसर्ट करो आप कि Money Market के रोल्स, कलर वही रखो तो समझ में आएगा क्या चल रहा है, या फिर ऐसे भी मत करो। रोल ऑफ Money Market यहाँ पे एट पॉइंट्स है, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ अपन अरेंज करेंगे eight points. Reforms in Money Market five, पाँच पॉइंट्स हैं। रिफॉर्म्स इन Money Market में पाँच पॉइंट्स है कुछ, बस उसके बाद में तुम्हारा Money Market ख़त्म हो रहा है, देखो, ठीक है। मतलब क्या और नए नए रिफॉर्म्स करने हैं, क्या रोल है Money Market का, क्या और नए रिफॉर्म्स करने चाहिए उसको और बेहतरीन बनाने के लिए। Okay now comes your capital market. Capital market इतना बड़ा है, बोलो चार्ट बनाना है क्या, बोलो चार्ट बनानी है क्या, बोलो मैडम रहने दो बस बस। <laughs> बट सुनो, जहाँ पे ए नो वालो इधर आओ, जहाँ पे Capital Market बनाना वहाँ पे ये पूरा बनाओ, ठीक है, पूरा बनाओ। ओके क्या क्या है, government securities, industrial securities market, development financial institution, financial intermediary. चलो इसके अंदर और कुछ टाइप्स नहीं, बस खत्म है यार, खत्म है, खत्म है, खत्म है, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है, इतने में खत्म है। फिर role and reforms in capital market, बस लास्ट खत्म। Capital Market बहुत छोटा है, सबसे डेंजर तो तुम्हारा Money Market था, और Capital Market के लिए ऑलरेडी मैंने चार्ट्स आपके लिए बेहतरीन बना दिया है, इसी पॉइंट्स को देख के ही तुम पूरा लिख पाओगे, समझ में आ रहा है। तो ये अपन Capital Market का लास्ट में करेंगे, सबसे पहले अपन टारगेट मारते हैं इसको Money Market को फिनिश करने का। चलो गाइस लेट्स कम एवरीवन, आ जाओ सारे के सारे। यस, आरबीआई, आरबीआई क्या होता है गाइस, अपेक्स बैंक है, इसको सेंट्रल बैंक भी बोलते हैं। अरे अपने अब्बा जी जो सारी बैंक तो कंट्रोल करते हैं, जो सारी बैंक्स को कंट्रोल करते हैं। गाइस मुझे एक बात बताना ना, ये जो तुम्हारी बैंक है, बैंकों का काम क्या होता है? अपन ने कल ये इंट्रोडक्शन पैराग्राफ देख लिया था, ठीक है, यहाँ तक अपन ने कल कर लिया था, इसके आगे से अपन को करना था। Okay now guys please tell me, ये आ, इनका काम क्या होता है? ये जो बैंक बैंक अपन पढ़ रहे हैं यहाँ पे, बैंक करती क्या है? प्लीज टेल मी, बैंक क्या करती है? बैंक एक तरफ से लेती है दूसरी तरफ से देती है, एक हाथ से लेना लेती है दूसरी हाथ से देती है। क्या लेती है क्या देती है, बोलो क्या लेती है क्या देती है? एक हाथ से वो लेती है आपसे डिपॉजिट्स लेती है और दूसरे हाथों से वो लोन देती है। यस और नो? डिपॉजिट्स लेती है और लोन को देती है, इतना ही है। यस, ओके। अच्छा मुझे एक बात बताना, डिपॉजिट्स लेती है तो कुछ ऐसा रोक लगाती है क्या कि नहीं नहीं बस इससे ज़्यादा मत दो, नहीं चाहिए हमारे पास में भरपूर है, आप खुद रखो, अपने घरों में रखो, ऐसा बोलती है क्या? नहीं। अच्छा, और लोन देने के टाइम पे ऐसा कुछ बोलती है क्या? लोन देने के टाइम पे रिस्ट्रिक्शन लगाती है क्या? हाँ जी, लोन देने के टाइम पे रिस्ट्रिक्शन लगाती है ना, आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मांगती है, तीन सालों के रिटर्न मांगती है, रिटर्न फाइल किया है नहीं किया है, तुम्हारा बिजनेस का प्रपोजल वगैरह देखती है कि तुम्हारा बिजनेस क्या है एग्जैक्टली, किस चीज़ के लिए तुम किस प्रोजेक्ट के लिए लोन मांग रहे हो, वो बहुत सारी इंक्वायरीज बैठाते हैं, बहुत सारा अच्छा खासा देखते हैं। ठीक है, ठीक है, ओके। तो मुझे एक बात बताओ, पैसा अपना ही पैसा यहाँ पे है गई, ये डिपॉजिट मतलब क्या, ये अपनी सेविंग्स है, अपना पैसा जो अपन ने जमा किया है वो अपन बैंक में रखते हैं और बैंक वही पैसे से लोन देती है, मतलब वही पैसे से बैंक क्रेडिट क्रिएट करती है। समझ में आ रहा है क्या? वही पैसे से अपने सेविंग से ही बैंक क्रेडिट देती है मार्केट में। तो गाइस कहने से क्रेडिट क्रिएशन करती है बैंक। ठीक है, तो अब आ जाओ, अब सेंट्रल बैंक की आप डेफिनेशन पढ़ो। Professor W A Shaw, central bank is a bank which controls credit. Obviously dear, central bank जो होगी, जो आरबीआई होगा, जो सेंट्रल बैंक होगा, वो मार्केट में क्रेडिट कितना देना है कितना नहीं देना है, अपने अब्बा बैठे हैं, कितनी पॉकेट मनी मिलनी चाहिए कितनी नहीं मिलनी चाहिए, वो सब हमारे अब्बा जी डिसाइड करेंगे। तो ये कौन डिसाइड करता है? ठीक उसी तरह से जो बैंकों की बैंक है, जो सेंट्रल बैंक है, जो अपेक्स बैंक है, जो हमारे अब्बा जी बैठे हैं, वो डिसाइड करेंगे कि कितनी मार्केट में क्रेडिट आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए। Clear? Done done everyone? Yes, okay okay. Now अब कुछ फंक्शंस है आरबीआई के, कुछ ऐसे काम करती है RBI. There are few functions of RBI. ठीक है, एट फंक्शंस है। हमने अभी देखा था कि कितने फंक्शन है guys, there are eight function, आठ फंक्शंस है। मुझे बताना क्या क्या फंक्शन होंगे। सबसे पहले पैसा इशू करना, ये जो नोट इशू करती है मार्केट में वो आरबीआई करेगी, यस और नो? दूसरा, गवर्नमेंट को जब पैसों की जरूरत होगी, गवर्नमेंट की बैंक है ये, obviously banker to the government, ठीक है, बैंकों की भी बैंक है ये, सिंपल। कस्टडियन है वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स का, जब डॉलर आता है, पाउंड आता है, येन आता है, ठीक है, तो उसका कस्टडियन है वो आरबीआई। कंट्रोल करती है क्रेडिट को मार्केट में, ये पॉइंट मैंने अभी आपको बताया, controller of credit. Collection and publication of data, bank से रिलेटेड सारे data, this is something extra, ठीक है, ये ऊपर के पॉइंट्स आपको ऑलरेडी पता थे। नाउ बैंक को क्या बोलते हैं, बैंक से रिलेटेड जो भी डेटा होता है वो मार्केट में पब्लिश करती है और कलेक्ट करती है। It collects and compile statistical information related to banking and other financial sectors, ठीक है जी, okay. Promotional and developmental function, obviously bank banking जो एक्टिविटीज है वो गांव-गांव में, रूरल एरियाज में, सेमी अर्बन एरियाज में वो जा जा के बैंक की एक्टिविटीज़ को प्रमोट करेगी, यस और नो। तो promotional and developmental functions clear, and there are other functions also, कुछ अदर फंक्शंस भी है, ठीक है। पहला फंक्शन क्या फटाफट से बताना, करेंसी नोट इशू करने का। बैंकर है वो गवर्नमेंट की, बैंकों की बैंक है, गवर्नमेंट की बैंक है, दो पॉइंट ऐसे ही हो गए आपके। उसके बाद में कस्टडियन है वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का, कंट्रोलर है क्रेडिट का, डेटा बैंक आरबीआई है, बैंकों के सारे डेटा को कलेक्ट करेगी और पब्लिश करेगी मार्केट में, प्रमोशनल एक्टिविटीज करेगी और बैंक ज़्यादा से ज़्यादा बैंक गांव गांव में, शहरों में, रूरल एरियाज में जाके डेवलपमेंट करेगी। And there are other function. Points थोड़े से ध्यान में आए क्या? कस्टडियन मतलब जो कस्टडी रखता है, जो अपने पास में रिजर्व रखता है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रखता है। समझ में आया? एटलीस्ट आठ पॉइंट थोड़े बहुत भी ध्यान में आ रहे हैं क्या guys? Please write it down. अभी अपन कुछ थोड़ा बहुत चार्ट नोट्स बनाने की कोशिश कर रहे थे, क्या हम यहाँ पे घुसा कहीं पे इंसर्ट कर सकते हैं क्या? चलो आ जाओ, आरबीआई के फंक्शन बताओ फटाफट से। नाउ ये अपेक्स और ये सब सब आप खुद से लिखोगे, ठीक है। आरबीआई के फंक्शंस क्या है? सबसे पहला बोलो, बैंकों की बैंक, गवर्नमेंट की बाद बैंक बाद में सबसे मेन फंक्शन क्या है आरबीआई का? पैसा कौन लाता है मार्केट में? पैसा देना यार, अपन के पास में भी जो पैसा आता है वो आरबीआई से ही आता है, वो नोट्स आरबीआई इश्यू करती है। समझ में आ रहा है? Okay, RBI has the sole right to issue currency notes of all denomination. सारे डिनोमिनेशन के करेंसी नोट आरबीआई इशू करती है except one rupee coins note and coins. ये कौन इशू करता है? ये गवर्नमेंट इशू करती है। कौन इशू करता है बोलो? गवर्नमेंट। क्यों? क्योंकि उसमें फाइनेंस सेक्रेटरी का साइन होता है। लेकिन इस केस में बाकी सारे नोट जितने भी हायर डिनोमिनेशन होते हैं ना वो सब आरबीआई इशू करता है, ठीक है। Okay, as per the money minimum reserve system of 1957, RBI को कितना मेंटेन करना है? Minimum RBI has to maintain, has to maintain, RBI को मेंटेन करना पड़ेगा। क्या मेंटेन करना पड़ेगा? मिनिमम कम से कम gold and foreign exchange reserve और 200 करोड़, 200 करोड़ का गोल्ड और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आरबीआई को मिनिमम मेंटेन करना पड़ेगा, जिसमें से 200 करोड़ में से 115 करोड़ का गोल्ड होना चाहिए, सोना होना चाहिए, एंड 85 करोड़ जो है वो foreign currency and government securities चलेगा। समझ में आ रहा है? बस इसी पॉइंट को अपन को इसे नोट्स में लिखना है। चलो आ जाओ। फर्स्ट पॉइंट क्या था तुम्हारा? बोलो, फर्स्ट पॉइंट बोलो। इशू ऑफ आरबीआई के लिए लिख रहे हो तो करेंसी नोट्स एंड कॉइन्स नहीं बोलोगे, सिर्फ और सिर्फ currency notes, issue of currency notes, ठीक है। नोट्स इशू करते हैं, यहीं पे लिखेंगे अपन एक्सेप्ट, एक्सेप्ट वन रुपी का कॉइन, वन रुपी का जो नोट्स है और कॉइन है वो हम इशू नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि ये इस पे साइन किसकी होती है? फिनांस सेक्रेटरी की होती है। किसकी होती है? फिनांस सेक्रेटरी ऑफ इंडिया, ठीक है। दैट इज गवर्नमेंट इशू करता है। ये कौन इशू करता है? गवर्नमेंट इशू करता है। ये बात समझ में आ रही है? ओके। 1957 के हिसाब से मिनिमम रिजर्व अपन को कितना रखना है आरबीआई को? मिनिमम रिजर्व सिस्टम कितना रखना है? 200 करोड़ मिनिमम रिजर्व रखना है, 200 करोड़, जिसमें से 115 करोड़ कितना होना चाहिए? गोल्ड होना चाहिए। अरे बाप रे, अरे अगर आरबीआई को पैसा इशू करना है ना मार्केट में तो इतना उसको पैसा, आ, इसके पास में जमा रखना पड़ेगा। और 85 जो करोड़ है उसमें आप क्या-क्या कर सकते हो? गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ वगैरह कर सकते हो, फॉरेन करेंसीज कर सकते हो। मिनिमम रिजर्व सिस्टम 1957 ये लिखो। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो? गवर्नमेंट के and foreign currencies. Done, clear? बस ये दो लाइन में पूरा हो गया, सिंपल है, ठीक है। अब देखो आरबीआई कभी भी, आप, आपको एक थोड़ा सा लॉजिक बताती हूँ। अ, कैसा होता है, जब आरबीआई नोट्स इशू करती है ना तो उसको कम से कम 200 करोड़ का रिजर्व रखना पड़ता है, अदरवाइज वो इशू नहीं कर सकती। क्यों मैडम?
क्यों ऐसा? अरे मार्केट में पैसा, आप बोल रहे हो पैसा है हमारे इंडिया में, ठीक है, आप पैसा बना रहे हो, आप पैसा इशू कर रहे हो, तो कहाँ है? उतना ही इक्विवेलेंट आपको रखना पड़ेगा। तो 200 करोड़ आप रख रहे हो तो उसमें तो 115 करोड़ आपका क्या हो जाएगा, गोल्ड होगा, और बाकी का आपका फॉरेन, हमें फॉरेन सिक्योरिटीज चलता, फॉरेन करेंसीज चलता, और गवर्नमेंट, हमारे इंडिया की गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज, ये दो चीज़ें चलती है। डॉलर है, पाउंड है, येन है, लाओ लाओ, जितनी फॉरेन करेंसी है उतना तो इंडिया के लिए बहुत अच्छा है। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट पॉइंट क्या है? बैंकर है वो गवर्नमेंट का। RBI acts as a banker, agent, adviser to CG and SG. Banker government का बैंकर मतलब गवर्नमेंट को, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, हम एज एन बैंक बैंकर रहेंगे, हम एज एन एजेंट, हम उनके एज एन एडवाइजर रहेंगे। और हम लोग क्या क्या on this behalf government, on behalf of this governments RBI, मतलब गवर्नमेंट के बिहाफ में आरबीआई कुछ काम करती है, तभी तो बोल रहे हैं गवर्नमेंट की बैंक है, गवर्नमेंट की बैंक है मतलब आरबीआई क्या करती है, गवर्नमेंट के बिहाफ में कुछ काम करती है। क्या काम करती है? जैसे इट एक्सेप्ट्स मनी, पैसा लेना, मेक्स पेमेंट, पैसा लेना पैसा देना, engage in management of public debt, अगर पब्लिक डेट के लिए कुछ मैनेजमेंट में एंगेज रखना, and advises government on the wide range of economic issues. और यही गवर्नमेंट को हम लोग क्या करते हैं, एडवाइस भी करते हैं। पैसा लेना पैसा देना, एंगेज करना in management of public debt, public से जो भी पैसा है उसमें एंगेज करना, ठीक है, पब्लिक डेट के जो मैनेजमेंट है, मतलब पब्लिक से तुमने लोन लिया है, अगर गवर्नमेंट ने पब्लिक से पैसा लिया है, समझो थोड़ा डिटेल, जब तक आप डिटेल नहीं जाओगे आपको समझेगा नहीं। गवर्नमेंट ने जब पब्लिक से पैसा लिया है तो उसके मैनेजमेंट का में एंगेज करना, मतलब उसका पूरा मैनेजमेंट करना, कौन करेगा, आरबीआई करेगी। समझ में आ रहा है? अरे गवर्नमेंट भी तो पब्लिक से पैसा लेती है ना, ये सब नो, गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं, गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज होती है, तो ये सारे पैसे कौन, ये जो पब्लिक डेट है कौन मैनेज करता है, आरबीआई। समझ में आया? और वो एडवाइस भी करती है गवर्नमेंट को कि वाइड रेंज इकोनॉमिक इश्यूज। बस इतना ही है। चलो आ जाओ नोट्स बना लेते हैं, आज सिर्फ इतना ही करेंगे अपन, चिंता मत करो, ठीक है। इतना करते हैं, फटाफट से नोट्स बनाते हैं। क्या क्या कर रहा है वो, बैंकर है, एजेंट है, एडवाइजर है। Bankers, of government, government का बैंक है वो, ठीक है। मतलब क्या क्या चीज़ें बोल रहे हो यहाँ पे, वो वो क्या क्या कर रही है, एडवाइस कर रही है, क्या क्या कर रही है बताना मुझे एक बार। बैंकर है, ओके, एजेंट है एंड एडवाइज़र है, ओके। चलो उन्हीं के टर्म्स में लिखते हैं, एग्जाम में यही आंसर लिखने हैं। वो बैंकर है, एजेंट है, एडवाइज़र है, ओके। ये पॉइंट, पहला पॉइंट, वो पैसा ले रही है, पैसा दे रही है। तीसरा, मैनेज कर रही है पब्लिक डेट को, पब्लिक के डेट का मैनेजमेंट हो रहा है, ठीक है, जो मैंने डायग्राम बनाया था। और बाद में वो क्या कर रही है, एडवाइस कर रही है गवर्नमेंट को। यहाँ पे लिख लो एक्सेप्ट मनी, एक्सेप्ट मनी, और यहाँ पे क्या कर रही है वो, पैसा ले रही है and makes payment on behalf of government. Guys what do you mean by this simple term accept पैसा? अरे गवर्नमेंट के बिहाफ में वो पैसा एक्सेप्ट करती है, कौन? आरबीआई। गवर्नमेंट के बिहाफ में पैसा एक्सेप्ट कर रही है, गवर्नमेंट के बिहाफ में वो पेमेंट कर रही है। समझ में आया क्या? गवर्नमेंट का कुछ अगर पब्लिक डेट है तो वो मैनेज कर रही है और वो गवर्नमेंट को एडवाइस कर रही है। क्लियर एवरीवन, समझ में आया? यस साक्षी समझा? डन। तो we are finish only two points, इसके आगे के अपन कल करते हैं, ठीक है, ओके। तो गाइस तब तक के लिए अलविदा। Yes, bye bye everyone, take care, खुदा हाफिज़, बाय बाय।